ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। हे नाथ नारायण वासुदेवा, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। shrimad bhagwat mahapuran प्रथम स्कंध द्वितीय अध्याय, दूसरा अध्याय। भगवत कथा और भगवत भक्ति का महात्म। श्री व्यास जी कहते हैं कि शौनकादि आदि ब्रह्मवादी ऋषियों के ये प्रश्न सुन करके रोम को हर्षित करने वाले पुत्र जो है उग्र श्रवा को बड़ा ही आनंद हुआ और उन्होंने ऋषियों के इस मंगलमय प्रश्न का अभिनंदन करके कहना आरंभ कर दिया। सूत जी ने कहा कि जिस समय सुखदेव जी का यज्ञोपवीत संस्कार भी नहीं हुआ था, सुतरा लौकिक वैदिक कर्मों के अनुष्ठान का अवसर भी नहीं आया था, उन्हें अकेले ही संन्यास लेने का उद्देश्य से जाते देख करके उनके पिता व्यास जी ने विरह से कातर होकर के पुकारने लगे कि बेटा बेटा। उस समय जो है तन्मय होने के कारण श्री सुखदेव जी की ओर से वृक्षों ने उत्तर दिया था कि ऐसे सबके हृदय में विराजमान श्री सुखदेव जी मुनि को मैं नमस्कार करता हूँ। ये श्रीमद् भागवत का अत्यंत गोपनीय रहस्यात्मक पुराण है और ये भगवत रूप का अनुभव कराने वाला और समस्त वेदों का सार है। संसार में फंसे हुए जो लोग इस घोर अज्ञान अंधकार से पार पाना चाहते हैं, उनके लिए आध्यात्मिक तत्वों के प्रकाशित करने वाला ये एक अद्वैत दीपक है। वास्तव में उन्हीं पर करुणा करके बड़े ही मुनियों के आचार्य सुखदेव जी ने इसका वर्णन किया है। मैं उनकी शरण ग्रहण करता हूँ। मनुष्यों में सबसे श्रेष्ठ भगवान के अवतार नर नारायण जो है ऋषियों को, सरस्वती देवी को और श्री व्यास देव जी को नमस्कार करके तब संसार और अंतःकरण के समस्त विकारों पर विजय प्राप्त कराने वाले इस श्री जो है भागवत महापुराण का पाठ करना चाहिए। ऋषियों, आपने संपूर्ण विश्व के कल्याण के लिए ये बहुत ही सुंदर प्रश्न किया है, क्योंकि ये प्रश्न जो है श्री कृष्ण के संबंध में और इससे भली भांति आत्मशुद्धि हो जाती है। मनुष्यों के लिए सर्वश्रेष्ठ धर्म वही है जिससे भगवान श्री कृष्ण में भक्ति हो और भक्ति भी ऐसी हो जिसमें किसी प्रकार की कामना ना हो और जो नित्य निरंतर बनी रहे ऐसी भक्ति से हृदय आनंद स्वरूप परमात्मा की उपलब्धि करके कृत कृत हो जाता है। भगवान कृष्ण में भक्ति होते ही अनन्य प्रेम से उनमें चित्त जोड़ने की निष्काम ज्ञान और वैराग्य का आविर्भाव हो जाता है। धर्म का ठीक ठीक अनुष्ठान करने पर ही यदि मनुष्य के हृदय में भगवान की लीला का, भगवान के कथाओं का अगर अनुराग उदय ना हो तो वह जो है निराश्रम ही श्रम है। धर्म का फल है मोक्ष और उसकी सार्थकता अर्थ प्राप्ति में नहीं है, अर्थ केवल धर्म के लिए है। भोग विलास उसका फल नहीं माना गया है। भोग विलास का फल इंद्रियों को तृप्त करना नहीं है, उसका प्रयोजन है केवल जीवन निर्वाह। और जीवन का फल भी जो है तत्व जिज्ञासा है। बहुत से कर्म करके स्वर्ग आदि प्राप्त करना फल नहीं है। तत्ववेत्ता लोग जो है ज्ञाता और ज्ञेय के भेद से रहित अखंड अद्वितीय सच्चिदानंद को स्वरूप को ज्ञान तत्व कहते हैं और उसी को कोई ब्रह्म कहता है, कोई परमात्मा कहता है, कोई भगवान के नाम से पुकारते हैं। श्रद्धालु मुनिजन भागवत श्रवण से प्राप्त ज्ञान वैराग्य युक्त भक्ति से अपने हृदय में उस परम तत्व परमात्मा का अनुभव करते हैं। शौनकादि ऋषियों, यही कारण है कि अपने अपने वर्ण तथा आश्रम के अनुसार मनुष्य को जो धर्म अनुष्ठान करते हैं, उसकी पूर्ण सिद्धि उसी में है कि भगवान प्रसन्न हो, भगवान को प्रसन्न किया जाए। इसीलिए एकाग्र मन से भक्त वंसल भगवान का ही नित्य निरंतर भजन, कीर्तन, ध्यान और आराधना करना चाहिए। कर्मों की गांठ बड़ी कड़ी है। विचारवान पुरुष भगवान के चिंतन की तलवार से उसे काटते हैं, उसी गांठ को काट डालते हैं। और तब भला ऐसा कौन मनुष्य होगा जो भगवान की लीला कथा में प्रेम न करे। शौनकादि आदि ऋषियों, पवित्र तीर्थों का सेवन करने से महत्व सेवा, तदनुसार श्रवण की इच्छा, फिर जो है श्रद्धा, तत्पश्चात भगवान कथा में रुचि होती है। भगवान कृष्ण के यश का श्रवण करना चाहिए और उनकी अशुभ वासनाओं को नष्ट कर देते हैं, क्योंकि वे संतों के नित्य सुहृद हैं। जहाँ श्रीमद् भागवत अथवा भगवत भक्तों के निरंतर सेवन से अशुभ वासनाएँ नष्ट हो जाती हैं और तब पवित्र कीर्ति भगवान श्री कृष्ण के प्रति अस्थाई प्रेम की प्राप्ति होती है और तब रजोगुण तपोगुण से निर्मल हो जाता है। इस प्रकार भगवान के प्रेममयी भक्ति से जब संसार की समस्त आसक्तियाँ मिट जाती हैं, हृदय आनंद से भर जाता है, तब भगवान के तत्व का अनुभव अपने आप जो है हो जाता है। हृदय में आत्मस्वरूप भगवान का साक्षात्कार होते ही हृदय की जो है ग्रंथि टूट जाती है, सारे संदेह मिट जाते हैं, कर्म बंधन क्षीण हो जाता है और इसी से बुद्धिमान लोग जो है नित्य निरंतर बड़े आनंद से भगवान कृष्ण के प्रति भक्ति करते हैं, जिससे आत्म प्रसाद की प्राप्ति होती है।
प्रकृति के गुण तीन प्रकार से हैं, सतगुण, रजगुण, तमगुण। इनको स्वीकार करके इस संसार की स्थिति, उत्पत्ति और प्रलय के लिए एक आदित्य परमात्मा ही विष्णु, ब्रह्मा और रुद्र ये तीनों नाम से ग्रहण करते हैं और फिर मनुष्य का परम कल्याण होता है। तो सतगुण स्वीकार करने वाले श्री हरि से होता है। जैसे पृथ्वी का विकार लकड़ी की अपेक्षा धुआँ श्रेष्ठ है और उससे भी श्रेष्ठ है अग्नि, क्योंकि वेदोक्त यज्ञ यज्ञादि के द्वारा अग्नि सतगति देने वाला है। वैसे ही जो तमोगुण होते हैं, रजोगुण होते हैं, ये श्रेष्ठ है और रजोगुण से भी श्रेष्ठ जो है सतगुण है, क्योंकि सतगुण जब आता है तब भगवान का दर्शन कराने वाला है, भगवान की प्राप्ति के लिए यत्न करने वाला है। प्राचीन युग में हम लोग अपने कल्याण के लिए विशुद्ध समय पर भगवान विष्णु की ही आराधना किया करते थे। अब भी जो लोग उनका अनुसरण करते हैं वह उन्हीं के समान कल्याण भाजन हो रहे हैं। और जो लोग इस संसार में संसार सागर से पार जाना चाहते हैं, यद्यपि किसी की निंदा तो नहीं करते, जो लोग इस संसार से पार जाना चाहते हैं यद्यपि किसी की निंदा नहीं करते, न किसी में दोष भाव रखते हैं, फिर भी जो है घोर रूप वाले तमोगुणी, रजोगुणी और भैर आदि जो हैं भूतपतियों की उपासना न करके सतगुण विष्णु भगवान और उनके अंश से कला स्वरूपों का ही भजन करते हैं। और परंतु जिसका स्वभाव रजोगुणी अथवा तमोगुणी है, वह धन, ऐश्वर्य और संतान की कामना से भूत, पितर और प्रजापतियों की उपासना करते हैं, क्योंकि इन लोगों का स्वभाव उस जो है भूत आदि से मिलता जुलता होता है। वेदों का तात्पर्य है श्री कृष्ण भगवान से और यज्ञों के उद्देश्य से जो है <clears throat> श्री कृष्ण ही है। योग श्री कृष्ण के लिए ही किए जाते हैं और समस्त कर्मों की पर समाप्ति भी कृष्ण से ही है। अज्ञान से बढ़कर के ब्रह्म स्वरूप श्री कृष्ण हरि की प्राप्ति होती है। तपस्या श्री कृष्ण भगवान के प्रसन्नता के लिए किया जाता है।
श्री कृष्ण के लिए सभी धर्मों का अनुष्ठान होता है और सब जो है गतियों की प्रसन्नता के लिए जो है की जाती है। श्री कृष्ण के लिए धर्मों का अनुष्ठान होता है और ये सब जो है श्री कृष्ण भगवान में ही समा जाती हैं। यद्यपि भगवान प्रकृति और उनके गुण से अतीत हैं, फिर भी अपनी गुणमयी माया से जो प्रपंच की दृष्टि से हैं, उसे तत्व की दृष्टि नहीं है। उन्होंने सर्ग आदि में इस संसार की रचना की थी और ये जो है सत रज तम गुण तीनों जो है उसी माया के विलास हैं और इनके भीतर रह कर के भगवान इससे युक्त शरीके मालूम पड़ते हैं। वास्तव में तो वह परिपूर्ण विज्ञानानंद नंदन है। अग्नि तो वस्तुतः एक ही है, परंतु जब वो अनेक प्रकार से, अनेक प्रकार की लकड़ियों में जब प्रकट होती है, तब अनेक सी मालूम पड़ती है। वैसे ही सबके आत्मरूप भगवान एक ही है, परंतु प्राणियों की अनेकता के कारण अनेक जैसे जान पड़ते हैं। भगवान ही सूक्ष्म भूत तन्मात्रा इंद्रिय तथा अंतःकरण आदि गुणों के विकारभूत भावों के द्वारा नाना प्रकार की योनियों का निर्माण करते हैं और उनमें भिन्न भिन्न जीवों के रूप में प्रवेश करके उन उन जो है योनियों के अनुरूप विषयों का उपभोग करते कराते हैं और वही संपूर्ण लोगों की रचना करते हैं और देवता, पशु, पक्षी, मनुष्य आदि जो है योनियों में लीला अवतार ग्रहण करके सतगुण के द्वारा जीवों का पालन पोषण करते हैं। इति श्रीमद् भागवत द्वितीय अध्याय संपूर्णम। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। हे नाथ नारायण वासुदेवा, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव।